Hello students, today in this video we are going to read your workbook lesson 10 जिसका टाइटल है TRIBUTE टू। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आपके class 10 General English के Lesson 10 का Workbook का TRIBUTE टू में जो Unseen पैसेज दी है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार इसके क्वेश्चन पेपर में आए हैं और Unseen पैसेज भी आपके सॉल्व करने के लिए एग्जाम में आती रही है। तो इसमें Unseen जो है उसमें एक कबूतर और मधुमक्खी, इन दोनों के आपसी सहयोग किस प्रकार से, अ, होता है उसके बारे में एक स्टोरी है, शॉर्ट स्टोरी Unseen में, अच्छे से आप देखें समझें। रीडिंग टाइम में ये दिया हुआ है, read the following story carefully, सावधानी पूर्वक आपको इस स्टोरी को पढ़ना है, Unseen को पढ़ना है, जो कि सीधे आपके पेपर में आएगी। चलिए Unseen को देखते हैं। A bee went to a tank to quench its thirst and tumbling in was almost drowned. Unseen में एक बी है, मधुमक्खी जिसको कहते हैं, जो फूलों से रस चूसती है और अपना मधुमक्खी का वो छत्ता बनाती है, अपना hive. A bee went to a tank to quench its thirst. तो मधु, एक मधुमक्खी एक पानी के टैंक के पास गई टू क्वेंच इट्स थर्स्ट, अपनी प्यास बुझाने के लिए। प्यास बुझाने के लिए वो पानी के टैंक के पास गई एंड टम्बलिंग इन, और वो लड़खड़ा गई, उलट पुलट होने लगी उसमें, वाज ऑलमोस्ट ड्राउंड, और वो लगभग डूब गई थी, डूबने वाली थी, ऐसी उसकी हालत पानी के टैंक में हो गई थी। A dove that happened to pass that way saw the danger the bee was in. अब वहाँ से एक डव, एक कबूतर गुजर रहा था, उसने मधुमक्खी को पानी के अंदर इस खतरे में देखा। कबूतर ने। It hastened to a neighbouring tree, तो वो जल्दी से एक पा-, पास में पेड़ था, पड़ोसी पास में, <clears throat> उस पेड़ के पास गया। And plucking of a leaf, और उसने एक पत्ती को तोड़ा। Dropped it into the water before the bee, और उस पेड़ की पत्ती को उसने मधुमक्खी के सामने पानी में गिरा दिया। The bee climbed on to the leaf, और वो मधुमक्खी उस पत्ते पर चढ़ गई। ड्राइड इट्स विंग्स, बाहर निकल करके उसने अपने विंग्स, अपने पंखों को सुखाया, पानी से जो गीले हो गए थे उनको सुखाया। And flew away to its hive, hive माने मधुमक्खी का जो छत्ता होता है उसको बोलते हैं। तो वो फिर अपने मधुमक्खी के अपने छत्ते की तरफ वो उड़ गई।
Full of gratitude to the dove that had saved its life, और वो पूरी तरीके से ग्रेटिट्यूड, कृतज्ञ थी, आभार, आभारी थी, धन्यवाद उसने कहा उस कबूतर को, उस डव को जिसने कि उसका जीवन बचाया था। तो ये इस स्टोरी का एक पार्ट है। इसके अगले पार्ट में हम देखते हैं, a few days later the same bee while returning to its hive after a hard day's work saw a cruel boy taking aim at the dove sitting upon the branch of a tree. कुछ दिन बाद ये जो घटना हो गई, जब मधुमक्खी की जान कबूतर ने बचाई पानी के टैंक से, उसके कुछ दिन बाद, ए फ्यू डेज लेटर, कुछ दिन बाद सेम बी, वही मधुमक्खी, जब वो रिटर्निंग अपने वापस हो रही थी, अपने मधुमक्खी के छत्ते की तरफ वापस हो रही थी, आफ्टर हार्ड डेज वर्क, दिन भर की कठोर मेहनत के बाद जब वो अपने मधुमक्खी के छत्ते की तरफ वो वापस हो रही थी, सॉ ए क्रूअल बॉय, तो उसने एक क्रूर लड़के को देखा जो क्रूअल था, क्रूर, taking aim at the dove sitting upon the branch of a tree. उसने देखा कि वो पेड़ पर, पेड़ की शाखा पर बैठे हुए उस कबूतर पर निशाना लगा रहा था, यानी पत्थर मारने की कोशिश में था, वो निशाना लगा रहा था। At once the bee flew to the wrist of the boy, और फिर तुरंत वो मधुमक्खी उड़ी और उस लड़के की कलाई की तरफ उड़ी। Just when he was going to shoot the dove, और जैसे ही वो उस कबूतर पर निशाना मारने वाला था, स्टंग इट, तो इस मधुमक्खी ने उसको कलाई पर काट लिया, उस लड़के को। The boy danced with pain, लड़का दर्द से डांस करने लगा। जब डंक उसका लग गया तो वो नाचने लगा दर्द से। वाइल द डव, जब वो कबूतर, रियलाइजिंग द डेंजर, उस खतरे को महसूस करके, to which it was exposed, जिससे कि ये अब बाहर आ गया था उस खतरे से, उसको रियलाइज करके, महसूस करके, फ्लू सेफली अवे, दूर सुरक्षित वो उड़ गया। तो ये आपने Unseen देखी जिसमें किस प्रकार से एक मधुमक्खी की मदद कबूतर करता है, डव करता है, और वक्त आने पर डव की मदद मधुमक्खी करती है। तो ये दुनिया एक दूसरे के सहयोग से ही चलती है। पता नहीं कब किस वक्त हमें एक निर्जीव प्राणी या निर्जीव कोई भी व्यक्ति प्राण की ज़रूरत पड़ सकती है हमारे लाइफ में, क्योंकि तमाम तरह की सिचुएशन, परिस्थितियाँ हमारे साथ आती हैं। कभी हम भी विपत्ति विपत्ति में फंस जाते हैं तो हमें ये चीज़ें हमारे अच्छे काम हमें वो हमारे बुरे वक्त में काम आते हैं। इसके Question answer की बात करें तो पार्ट ए में इसकी Question answer हैं, इंपॉर्टेंट Question answer हैं। Answer the following questions, इन प्रश्नों के उत्तर दें। फर्स्ट क्वेश्चन है, what happened to the bee that went to the tank. पहला प्रश्न है कि उस मधुमक्खी के साथ क्या हुआ। What happened to the bee, उस मधुमक्खी के साथ क्या हुआ, that went to the tank, जो कि टैंक की तरफ गई थी, पानी के टैंक पर गई थी वो प्यास बुझाने के लिए, तो उस मधुमक्खी के साथ क्या हुआ। फर्स्ट क्वेश्चन ये है। आंसर देखें, the bee fell into the water, मधुमक्खी पानी में गिर गई, एंड वाज ऑलमोस्ट ड्राउंड, और लगभग डूबने वाली थी। दूसरा क्वेश्चन है, how did the dove help the drowning bee, कबूतर ने उस डूबती हुई मधुमक्खी की मदद कैसे की। आंसर है, the dove helped the bee by dropping a leaf before the drowning bee. कबूतर ने उस मधुमक्खी की मदद की कैसे, बाय ड्रॉपिंग अ लीफ, एक पत्ती गिरा करके, बिफोर द ड्राउनिंग बी, यानी डूबती हुई मधुमक्खी के सामने एक पत्ती गिरा करके उस कबूतर ने मधुमक्खी की मदद की। The bee climbed on to the leaf, उसके बाद मधुमक्खी पत्ती पर चढ़ गई, dried its wings and flew away, अपने पंख उसने सुखाए और वो उड़ गई। इसी आंसर का ये पार्ट है सेकंड क्वेश्चन का। थर्ड क्वेश्चन देखें, what did the bee feel when it was returning to its hive. मधुमक्खी ने क्या महसूस किया जब वो अपने, मधुमक्खी अपने छत्ते की तरफ, हाइव, अपने छत्ते की तरफ लौट रही थी, तो बी ने, मधुमक्खी ने क्या फील किया। आंसर है, when the bee was returning to its hive, जब मधुमक्खी अपने छत्ते की तरफ लौट रही थी, it was full of gratitude, तो वो कृतज्ञता से, आभार से, ग्रेटिट्यूड से भरी हुई थी, टुवर्ड्स द डव, उस कबूतर के लिए, which had saved its life, जिसने कबू-, जिस कबूतर ने इसकी जान बचाई थी उसके प्रति वो आभारी थी, कृतज्ञ थी और उसे भरी हुई थी जब वो अपने छत्ते की तरफ लौट रही थी।
फोर्थ क्वेश्चन है, what did the bee find later? मधुमक्खी ने बाद में क्या महसूस किया? आंसर है, a few days later the bee found a cruel boy taking aim at the dove sitting upon the branch of a tree. कुछ दिन बाद मधुमक्खी ने पाया कि एक क्रूअल बॉय, एक अपराधी बच्चा, एक अत्याचारी बच्चा लड़का उस कबूतर जो कि पेड़ पर, पेड़ की शाखा पर बैठा हुआ था, उस पर वो निशाना लगा रहा था, यानी उसको चोट पहुंचाने की कोशिश कर रहा था। पार्ट बी में सेंटेंस कंप्लीट करना है। कंप्लीट दी सेंटेंसेस। फर्स्ट है the dove, the dove dropped a leaf into the water, यानी कबूतर ने पानी में पत्ती गिराई। अब इसके आगे का सेंटेंस क्या होगा, तो हमने आंसर लिख करके आपको दे दिया है, बिफोर द बी, यानी कि मधुमक्खी के आगे तो उसने पत्ती गिराई थी। सेकंड है the bee flew to the wrist, मधुमक्खी फ्लू टू द रिस्ट, कलाई की तरफ मुड़ी। इसके आगे का क्या सेंटेंस है, ऑफ द बॉय, लड़के की कलाई की तरफ मुड़ी। Just when he was going to shoot the dove stung it, जब वो उस बच्चे को, बच्चा जो है उस कबूतर को निशाना मारने वाला था तो उसने उसको काट लिया लड़के की कलाई पर। पार्ट सी में find one word for each of the following phrases, ये आपके Unseen में क्वेश्चन आते रहते हैं, कोई भी एक शब्द बताने के लिए जो कि Unseen पैसेज से रिलेटेड रहता है। तो क्वेश्चन ये है the feeling of being grateful, यानी आभार महसूस करने की भावना क्या होती है, उसको क्या कहते हैं, ग्रेटिट्यूड कहते हैं। दूसरा the possibility of something happening that will injure और हार्म, ऐसी कोई संभावना, चोट पहुंचने की संभावना, नुकसान पहुंचने की संभावना जो फील होती है उसको क्या कहते हैं, रियलाइजिंग। ये आपके Unseen के Question Answer थे। आपको वीडियो पसंद आया होगा, thank you. M.P.english classes से आप जुड़े रहिए और अपने बाकी के लेसन्स, Workbook के लेसन आपको मिल जाएंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम टेक्स्ट बुक और Workbook के सारे लेसन के प्रोज explanation और Question Answer भी आपको दे रहे हैं, आप जिसका लाभ उठा करके अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। M.P.english classes को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करना बहुत सरल है, एक ही वीडियो में एक ही बार सब्सक्राइब करना है, बार-बार सब्सक्राइब नहीं करना है। अपने मोबाइल में देखिए लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा, उस लाल कलर के सब्सक्राइब को वीडियो के नीचे टच करेंगे तो वो वाइट कलर में बदल जाएगा, यानी चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। बेल आइकॉन दी होगी, घंटी छपी होगी, उसको टच करेंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे, इसमें सबसे ऊपर का ऑप्शन आएगा ऑल। इस ऑल के ऑप्शन को आप टच करेंगे तो मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो तुरंत आपके मोबाइल पर बिना आपके इंतजार किए नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को टच करें और इसी तरह के वीडियो आपको चाहिए grammar related, writing skill related, तो हमने प्लेलिस्ट बना रखी है। आप हमारे M.P.english classes के प्लेलिस्ट में जाएंगे चैनल पर तो आपको सभी तरह के वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.